वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान।
Everyone, welcome to study for civilservices। मैं हूं शशांक लखेरा। अब तक आपने सुन लिया होगा कि made in India aircraft carrier जो है INS Vikrant, उसको 2 सितंबर को भारतीय नेवी को सौंप दिया गया है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कमीशन किया और देखो Indian Navy का जो फ्लैग है उसको भी चेंज कर दिया गया। तो मैंने जो है इसके पहले भी वीडियो बनाया था कि Indian Navy में एक बहुत ही बड़ा चेंज होने वाला था और उस वीडियो को बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे देखा था। लेकिन आज के समय अगर आप Indian Navy की कैपेबिलिटी देखोगे तो आपको बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आएगी, क्योंकि फाइनली INS Vikrant को Indian Navy में जो है कमीशन कर दिया गया है। इस पे आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा, INS Vikrant is the first step towards India becoming Indo Pacific power. जी हाँ, देखो अगर आप सोच रहे होगे जापान के पास Aircraft Carrier होगा तो नहीं, जापान के पास तो खुद की नेवी भी नहीं है, उनके पास छोटी सी नेवी है। मतलब देखो जब वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ, मतलब हिरोशिमा और नागासाकी पे परमाणु बम गिराए गए, उसके बाद एक ट्रीटी साइन हुई जापान और यूएस के बीच में कि जापान अपनी आर्मी को कभी भी डेवलप नहीं करेगा, उसका जो पूरा कंट्रोल है, उसको जो पूरी भी असिस्टेंस है वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका जो है प्रोवाइड करेगा। इस वजह से इंडो पैसिफिक रीजन में अगर आप देखोगे तो आपको जो है कोई भी ऐसा देश देखने को नहीं मिलेगा जिसके पास Aircraft Carrier है। हाँ, मैं अमेरिका की बात नहीं कर रहा, सबसे ज़्यादा Aircraft Carrier तो अमेरिका के पास ही है, करीब उसके पास बहुत ज़्यादा Aircraft Carrier हैं। इसके बाद अगर हम बात करें चाइना की, तो चाइना के पास आपको 3 Aircraft Carrier देखने को मिलेंगे ना। अब अगर हम बात करें भारत की, तो भारत के पास आपको जो है 2 Aircraft Carrier देखने को मिलेंगे। लेकिन देखो ये जर्नी इतनी आसान थी नहीं, किस तरीके से यहाँ पे पूरे मेड In India पार्ट्स को जो है इसमें लगाया गया है, मतलब स्टील पूरा इंडिया का, 100 से भी ज़्यादा एमएसएमई जो कंपनीज है उन्होंने पार्ट जो है प्रोवाइड करे। इसके बाद ये INS Vikrant जो है बन के तैयार हुआ है। और देखो अगर आप इसको चाइना से कंपेयर करोगे ना, तो चाइना तो वैसे ही यहाँ पे टेंशन में है। चाइना के पास अभी तक 3 Aircraft Carrier है और INS Vikrant जो है एक डिटरेंट होगा। इससे दुनिया भर को यहाँ पे ये मैसेज मिल रहा है कि अब इंडिया की कैपेबिलिटी जो है दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। देखो हम खुद का जो इंडिजिनसली डेवलप किया Aircraft Carrier है उसको हमने डेवलप कर लिया। दूसरी चीज़, हम जो लाइट एयरक्राफ्ट हैं उनको भी डेवलप कर रहे हैं। आपको पता होगा ना तेजस, तेजस को भी जो है हमने इन होम जो है डेवलप किया है और ये अपने आप में एक बहुत ही बड़ा माइलस्टोन है। डिस्कस करेंगे मैं इस वीडियो में INS Vikrant के स्पेसिफिकेशन के बारे में, इसके साथ साथ Indian Navy के फ्लैग के बारे में। तो आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिलेगा। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से INS Vikrant पहले कैसा था, पहले भी जो है हमारे पास INS Vikrant था, उसको डीकमीशन किया गया, उसके बाद फाइनली जो है अब नया INS Vikrant बन के तैयार हुआ है। काफी कुछ आपको जानने को मिलेगा। उसके पहले मैं आपसे जो है एक क्वेश्चन पूछूँगा Indian Navy के रिगार्डिंग है।
सदर्न नेवल कमांड जो है हमारी, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? देखो आपको तीन नेवल कमांड देखने को मिलेंगी, उसमें से एक है southern naval command. Southern naval command का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे लोकेटेड है? विशाखापट्टनम, कोची, चेन्नई, बेंगलुरु। तो सही उत्तर कमेंट बॉक्स में जो है आपको कमेंट करना है। इसके साथ साथ Indian Navy के बारे में और भी जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है वो भी आप जो है कमेंट बॉक्स में पुट कर सकते हो। ना देखो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं आपको एक चीज बता दूँ कि अगर हम बात करते हैं Indian Navy शिप विक्रांत की, तो ये एक मैजेस्टिक क्लास Aircraft Carrier था Indian Navy का। ये मैं बात कर रहा हूँ पहले वाले INS Vikrant की, जो पहले वाला हमारा INS Vikrant था ना, जिसको हमने 1971 के वॉर में यूज किया था, ठीक है। ये जो शिप था ये एच एम एस हरकुलिस, ये ब्रिटिश रॉयल नेवी से जो है यहाँ पे लिया गया था। इसको वर्ल्ड वॉर टू के समय ब्रिटेन की जो आर्मी रही है उसने कमीशन किया था। और देखो उस समय इसको जो है पूरी तरीके से होल्ड पे रखा गया था। उसके बाद यहाँ पे हुआ क्या कि जैसे भारत यहाँ पे आज़ाद हुआ तो इंडिया ने इंग्लैंड से 1957 में एक जो Aircraft Carrier है, इनकम्प्लीट Aircraft Carrier को जो है परचेज किया, उसका कंस्ट्रक्शन कंप्लीट कराया और 1961 में हमने जो है इसको Indian Navy में इंडक्ट किया और 1971 के वॉर में इसको हमने यूज भी किया। अब ये बात तो हो गई उस INS Vikrant की जिसको हमने डिकमीशन कर दिया था, लेकिन अगर हम बात करें अभी के INS Vikrant की तो ये पहला made in India aircraft carrier है। इसका कंस्ट्रक्शन जो है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने किया हुआ है। Indian Navy ने हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जो है 2 सितंबर को इसको इनॉग्रेट किया और ये एक हिस्टोरिक ओकेजन था, मतलब पूरे इंडिया के लिए एक बहुत ही प्राउड मोमेंट था कि आखिरकार हमारा खुद का बनाया हुआ इंडिजिनसली डेवलप हुआ Aircraft Carrier जो है वो बन के तैयार हो गया। नाउ देखो INS Vikrant की जो शुरुआत है ना वो बहुत पहले से यहाँ पे हुई थी। 1999 में डिफेंस मिनिस्टर रहे जॉर्ज फर्नांडिस, उन्होंने यहाँ पे ये कहा था कि INS Vikrant को जो है बिल्कुल हमको डेवलप करना चाहिए, उसका कंस्ट्रक्शन जो है शुरू करना चाहिए। तो under project 71 air defence ship के अंडर में जो इस पूरे प्रोजेक्ट को जो है लाया गया, उसके बाद INS Vikrant को जो है तैयार किया गया। और देखो ऐसा नहीं है कि सिर्फ कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने इसको बनाया हो, नहीं, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन का योगदान आपको देखने को मिलेगा। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन ने मिलके जो है पूरा काम किया हुआ है। सबसे पहले तो डिफेंस मेटलर्जिकल रिसर्च लेबोरेटरी, इसके अलावा steel authority of India limited SAIL, इन्होंने जो है फैसिलिटीज यहाँ पे लगाई और D M R two forty nine grade steel जो भारत में ही डेवलप हुआ है उसको जो है दिया यहाँ पे। इसके साथ साथ करीब 26,000 टन तीन टाइप के जो स्पेशल स्टील हैं इसको जो है यहाँ पे लगाया गया, जो कि Bokaro steel plant Jharkhand, Bhilai steel plant Chhattisgarh, Rourkela steel plant Odisha, इन सबसे यहाँ पे लाया गया। और देखो विक्रांत पहला ऐसा शिप है, पहला ऐसा शिप है, वॉरशिप है Indian Navy का, जिसको हमने पूरे तरीके से भारत में डेवलप किया है। इसमें कोई भी आपको फॉरेन पार्ट देखने को नहीं मिलेगा। इसमें जो है हमने डोमेस्टिकली स्टील जो हम प्रोड्यूस करते हैं उसी को जो हमने लगाया है। और देखो आपको याद भी होगा कि पहले वाला जो INS Vikrant डीकमीशन किया गया था उसके बाद एक गाड़ी आई थी बजाज विक्रांत, तो बजाज विक्रांत जो है वो उसी के स्टील से बनाई गई थी ना। अब अगर हम बात करें तो जो हमारा INS Vikrant है ये बीस हजार करोड़ रुपए की लागत से बनके तैयार हुआ है और मोदी जी ने इनको डेडिकेट किया हुआ है छत्रपति शिवाजी महाराज को। अब देखो शिवाजी महाराज कौन थे, तो एक बहुत ही बड़े मराठा वॉरियर थे। मराठा साम्राज्य की जो स्थापना है वो शिवाजी महाराज ने की थी। और आपको पता हुआ कि इंडिपेंडेंस डे पे, मतलब 15 अगस्त को जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने स्पीच दी थी तो उन्होंने एक चीज़ यहाँ पे कही थी कि हमको अपने कॉलोनियल पास्ट को भूलना होगा। मतलब जो चीज़ें इंग्लैंड को दर्शाती हैं, जिन चीज़ों में इंग्लैंड की कोई भी चीज़ हमको देखने को मिलती है, उसको पूरे तरीके से जो है हमको चेंज करना होगा। और देखो Indian Navy का फ्लैग अगर आप पहले देखोगे तो 1947 से 50 तक आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। उसके बाद 1950 से 2001 तक इस तरीके का देखने को मिलेगा। 2001 से 2004 पे इस पे कुछ चेंजेस यहाँ पे करे गए। फिर 2004 से 2014 तक ये जो है कुछ और चेंजेस यहाँ पे किए गए, अशोक एम्बलम को जो है इंडक्ट किया गया। लेकिन अब फाइनली अगर आप देखोगे तो Indian Navy का जो फ्लैग है वो आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिलेगा। एक शील्ड है यहाँ पे, अशोक एम्बलम है, और ये जो शील्ड है ना ये दर्शाती है छत्रपति शिवाजी महाराज को। देखो एक्चुअली में जो उनकी एक सेफ्टी शील्ड है ना उसी को जो है यहाँ पे इंडक्ट किया गया। और आपको पता होगा कि जो शिवाजी महाराज है उनको फादर ऑफ Indian Navy कहा जाता है। और देखो जो नया फ्लैग है, ये जो नेशनल फ्लैग है हमारा ट्राई कलर, वो आपको टॉप कॉर्नर पे देखने को मिलेगा। इसके अलावा नेवी का जो क्रेस्ट है वो आपको दूसरे हिस्से में देखने को मिलेगा। ब्लू सिंबल जो है ये ऑक्टागन के शेप में हमको देखने को मिल रहा है। देखो ये जो ब्लू सिंबल है ना, जो ऑक्टागन का शेप है, यहाँ पे आप देखोगे ये जो ऑक्टागन का शेप है ना, ये यहाँ पे इस चीज को दर्शा रहा है कि भारतीय नेवी की जो पहुंच है वो आठों दिशाओं में हमको देखने को मिलती है। मतलब चार तो डायरेक्शन है ही, इसके साथ साथ जो चार और एंगल्स हैं वहां तक जो है Indian Navy की पूरी रीच है। और इस ऑक्टागोनल सिंबल में आपको दो गोल्डन बॉर्डर्स देखने को मिलेंगे एज पे, जो कि इंस्पायर्ड है ग्रेट मराठा वॉरियर जो कि शिवाजी महाराज हैं उनकी शील्ड से। शिवाजी महाराज आपको पता है उनका जो विजन था वो बहुत ही अलग था। उन्होंने खुद की अपनी नेवल फ्लीट को जो है डेवलप किया था और इनके करीब 60 फाइटिंग शिप से 5000 आर्मी थी। और जो शिवाजी महाराज की आर्मी थी उन्होंने कई बार जो फॉरेन इन्वेडर्स रहे हैं जो सी रूट के थ्रू यहाँ पे आते थे उनको जो है हराया है। Now at last I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा made in India aircraft carrier INS Vikrant के बारे में, Indian Navy के फ्लैग के बारे में कि Indian Navy का फ्लैग जो है पहले कैसा था, किस तरीके से जो है हमने इस पे चेंजेस किए हैं। और देखो ये इंडिया के लिए काफी इंपॉर्टेंट मूवमेंट है। और मैं आपको एक चीज बता दूं, बिल्कुल आप श्योर शॉट जो है Aircraft Carrier INS Vikrant पे एक क्वेश्चन जो है बिल्कुल एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो एट लास्ट I hope कि आपको जो है इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिला होगा। आप अपने ओपिनियन लिखिएगा जरूर। इसी के साथ ये था इस वीडियो का सुनने के लिए बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।